नमस्कार दोस्तों, आपका अपने चैनल NAVI CLASSES में एक बार फिर से स्वागत है और इस बार हम आपके लिए लेकर के आए हैं जर्नल या everyday science, जो कि सभी कॉम्पिटिटिव exams के लिए बहुत ही रिक्वायर्ड है। तो उसका Set-3 हम आपके लिए लेकर के आए हैं और एज प्रॉमिस्ड हम कोशिश करेंगे कि डेली जो है एक सेट आपके लिए लेकर के आए। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हमारी पुरानी वीडियोज़ अगर नहीं देखी हैं तो वो भी देख लें। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसका discussion. Question number 1 is which tissue is responsible for transfer of water in plants? कि वाटर के ट्रांसपोर्टेशन के लिए, ट्रांसफर की जगह वैसे यहाँ पर ट्रांसपोर्ट आना था, करेक्ट वर्ड वही होगा। तो ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो है कौन सा टिश्यू रिस्पॉन्सिबल होता है, तो वो है जाइलम। देखिए आपको एक याद करने का अच्छा तरीका बताती हूँ। दो टिश्यूज होते हैं प्लांट्स में जो ये होते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए, जाइलम और दूसरा है फ्लोएम। तो फ से फ्लोएम और फ से फूड। तो फ्लोएम जो है वो फूड के लिए आता है, फूड को ट्रांसपोर्ट करने के लिए ये कार्यरत होता है, और जाइलम जो है वो वाटर के लिए। Next one is who proposed the theory of natural selection. Natural selection की थ्योरी अगर आपने हेरिडिटी और इवोल्यूशन के बारे में पढ़ा है, और ऑब्वियसली पढ़ा ही होगा आपने जो है इसके बारे में, तो इसकी थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन जो है वो किसने दी थी? चार्ल्स डार्विन ने दी थी। Next is which metal is used by the jewellers to make gold and platinum ornaments heavier. जो भी सोने की या प्लेटिनम की जो भी ज्वेलरी होती है उसको ज़्यादा भारी बनाने के लिए आपको बताना है कि ज्वेलर्स जो हैं वो किस मेटल का प्रयोग करते हैं, तो वो है इरेडियम। इरेडियम मेटल का प्रयोग होता है। Next is which gas is released from the ground some minutes और hours before an earthquake is about to strike. कि जब भी भूकंप आने को होता है तो उससे कुछ समय पहले जो है कौन सी गैस जो है वो अर्थ से रिसना शुरू हो जाती है, तो वो है radon, radon gas. Next is who invented the electron microscope. देखिए आपसे सिंपल माइक्रोस्कोप नहीं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप पूछा गया है, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का आविष्कार किसने किया, तो वो किया रॉबर्ट कोच ने। Which type of mirror is used as a rear view mirror in vehicles. देखिए आप देखते हैं कि ड्राइवर की साइड पे जो है गाड़ियों में एक मिरर लगा होता है जिसमें आपको पीछे का ट्रैफिक दिखाई देता है, तो वो उसको हम रियर व्यू मिरर बोलते हैं। तो उसमें कौन सा मिरर यूज होता है? कन्वेक्स मिरर, क्योंकि कन्वेक्स मिरर जो है वो बड़ी इमेज को छोटा करके दिखाता है, तो ये इस पर्पज से वहाँ पर यूज होता है। Next question is name the device which is used to measure the temperature of sun. तो टेम्प-, सन के टेम्परेचर को, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा वहाँ पर टेम्परेचर होता है, तो उस हाई टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए जिस डिवाइस का यूज़ होता है वो है pyrometer, pyrometer. Next is which gas is known as laughing gas. Laughing gas किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है नाइट्रस ऑक्साइड को, एन टू ओ।
तो नाइट्रस ऑक्साइड जो है वो लाफिंग गैस है। अगला क्वेश्चन है कि how many pairs of chromosomes are found in human beings. तो क्रोमोसोम्स के कितने पेयर पाए जाते हैं? वो है 23 पेयर्स। अगर वैसे क्रोमोसोम पूछा जाए तो कितने क्रोमोसोम होते हैं आपके शरीर में, तो वो होते हैं 46, और उनमें से 23 अगर पेयर्स में पूछा जाए तो 23 आउट ऑफ 23, 22 पेयर्स जो होते हैं यानी कि 44 क्रोमोसोम आपके बन गए, तो वो होते हैं आपके ऑटोसोम्स, ऑटोसोम्स। और, अ, वन पेयर जो होता है इसमें से वो होता है 6 chromosome. Next is name the pair of 6 chromosome found in males. तो मेल में जो पाया जाने वाला वो पेयर है वो क्या है? एक्स वाई। और फीमेल में कौन सा होता है? एक्स एक्स। एक्स एक्स होता है फीमेल के अंदर या और मेल के अंदर कौन सा होता है pair? X Y. Which instrument is use to measure the depth of an ocean? Seas या ओशियंस की डेप्थ को मापने के लिए बहुत ज़्यादा गहराई होती है, उसको मापने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया जाता है? फैदोमीटर का। Next is which polymeric substance is used for making parachutes. Parachute बनाने के लिए किस पॉलीमेरिक सब्सटेंस का यूज होता है? वो होता है विस्कोस का। और अगर, अ, वैसे पॉलीमर पूछ लिया जाए आपसे तो नाइलॉन का प्रयोग होता है, आपसे ऑप्शंस में दिया जाए तो, और नहीं तो नाइलॉन नहीं मिलता तो आपको क्या मिलेगा? Viscose. Name the lightest metal present on the earth. तो which is the lightest element metal, sorry, देखिए ये ध्यान रखना, गैस नहीं पूछा है आपसे, मेटल पूछा गया है। तो लाइटेस्ट मेटल कौन सा है? दिस इज लिथियम, जिसका एटॉमिक हाइड्रोजन, हीलियम, फिर लिथियम आता है atomic number 3 and its symbol is L I. Cigarette lighter contains which gas? तो सिगरेट के लाइटर के अंदर जो होती है वो कौन सी गैस होती है? वो होता है ब्यूटेन होता है। ब्यूटेन जो है वो कलरलेस है, ऑर्डरलेस है, हाईली, अ, फ्लेमेबल है, तो इसलिए इसका प्रयोग होता है। अ, कलरलेस है और इसकी स्मेल भी नहीं आती, मतलब कि स्मेललेस, ऑर्डरलेस ही है। Next one is who discovered the smallpox vaccine. Smallpox की वैक्सीन की खोज किसने की थी? वो की थी एडवर्ड जेनर ने। अगर आपको हमारा डिस्कशन पसंद आता है तो आप हमारी मेहनत के लिए एक लाइक ज़रूर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Next one is what is the pH value of human blood. Human blood का पीएच वैल्यू क्या होता है? तो ये होता है 7.4 के लगभग। अगर वैसे कई बार रेंज दी जाती है पूछी तो exams में तो पूछा जाता है कि किस रेंज के अंदर लाई करता है, तो 7.35 से 7.45 के बीच में। Next is which cell organelle is known as power house of the living cell. देखिए लिविंग सेल का पावर हाउस किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को। कौन सी कोशिका को कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को।
Next is which disease is known as silent killer. Silent killer किस बीमारी को कहा जाता है? तो हाई बीपी को, हाई ब्लड प्रेशर को साइलेंट किलर कहा जाता है। Next is which gland disappears during old age. जैसे ही आपकी एज में वृद्धि होती है तो उसके साथ जो है एक आपकी ग्लैंड जो है डिसअपियर होना शुरू हो जाती है आपके अडल्टहुड के बाद। तो वो कौन सी ग्लैंड है? वो है थाइमस ग्लैंड। और थाइमस ग्लैंड मैं आपको बता दूं कहाँ पर ये लोकेटेड होती है, ये होती है आपके स्टेनस के पीछे और जो है आपके लंग्स के बीच में। लास्ट क्वेश्चन जो है इस सेट का वो है which part of human brain is worstly affected by alcohol. तो अल्कोहल की वजह से जो ब्रेन का हिस्सा जब सबसे, जैसे आपने पढ़े होंगे ब्रेन के हिस्से सेरिब्रम, सेरिबेलम और मेडुला होते हैं, तो सेरिबेलम जो है जो हमारी मूवमेंट्स को कोऑर्डिनेट करता है वो जो है इससे अल्कोहल के सेवन की वजह से हाईली जो है वो अफेक्टेड होता है, वर्सली उस पर बहुत अफेक्ट, बुरा असर उस पर पड़ता है। अ, फिर से अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो प्लीज़, और bell icon आप प्रेस कर दे ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जो है नोटिफिकेशन समय पर मिले। और जितना हो सके आप वीडियोस को शेयर करें और हमारे साथ बने रहें, अपना प्यार यूं ही देते रहें। Thank you, thanks for watching.